Hello friends, welcome to my channel Ambika cooking gallery में आपका स्वागत है दोस्तों। आइए दोस्तों, आज हम बनाने वाले हैं मूंग दाल का डोसा, चटपटा मसाले वाला मूंग दाल का डोसा। तो आइए इसके लिए हमें क्या सामग्री लगेगी। चावल, चने की दाल, ये मूंग दाल है दोस्तों। अब हम एक बर्तन में सारी सामग्री डाल लेंगे। ये मूंग दाल डाल दी है दोस्तों मैंने, एक कप ली है मूंग दाल मैंने, और उससे कम लिए मैंने चने की दाल जो मैं डाल रही हूँ। अब उससे कम लिए हमने चावल, देख लीजिए चावल भी डाल दिए हैं। अब हम इनको सबको मिलाकर अच्छी तरह से पानी से धोएंगे। अच्छी तरह धोना है ताकि इसका कचरा सारा निकल जाए और हमारी दाल साफ़ हो जाए। अच्छी तरह धोते हुए हमें इसे भिगोना है रात भर के लिए। जब आप आठ घंटे भी रख सकते हैं, छः घंटे में भी दाल अच्छी तरह गल जाती है और पीस लीजिए आप इसे अच्छी तरीके से। वैसे रात में रखते हैं तो ज़्यादा अच्छा डोसा बनता है इसका। अच्छी तरह पीसना है और फिर अच्छे तरह से धो के ढक देना है। देखिए दाल गल चुकी है मेरी, अच्छी तरह गल चुकी है। अब हम इसे ग्राइंडर जार में पीस लेंगे। इसे अच्छी तरह महीन पेस्ट पीसना है दोस्तों। अब थोड़ा थोड़ा डालते हुए इसे बारीक पेस्ट हम तैयार कर लेंगे। महीन पेस्ट ही पीसना है हमें ताकि डोसा हमारा अच्छा बने। देखिए किस तरह पिस चुका है और पतला पेस्ट हो चुका है और बिल्कुल फाइन, बिल्कुल महीन पिसा हुआ है। कलर भी बहुत अच्छा आया है इसका। अब इसमें क्या सामग्री डालने वाले हैं आगे देखते जाइए आप। देख लीजिए, हरी मिर्च है, अदरक, जीरा, इन सबको मिला के मैं पीस लूँगी। इसे भी अच्छी तरीके से बारीक पीसना है। थोड़ा पानी डाल के पीस लिया है बारीक थोड़ा पेस्ट मैंने, इसमें अच्छी तरह से मिक्स करना है हमें। देख लीजिए पेस्ट बहुत बारीक है, मोटा ना पीसे नहीं तो डोसे चिकने नहीं बनेंगे। अब इसमें हम डाल देंगे हींग, आधी चम्मच हींग डालना है, इसका स्वाद बहुत अच्छा लगता है। अब इसमें हम डाल देंगे स्वाद अनुसार नमक। नमक डाल दिया है मैंने। अब इसे अच्छी तरह से मिलाना है हमें ताकि नमक मिर्च का पेस्ट अच्छी तरह से मिल जाए इसमें और अच्छी तरह से इसमें बबल्स ना रहें और अच्छा चिकना पेस्ट हमारा तैयार हो जाए। देखिए कितना फाइन पेस्ट है हमारा, बहुत अच्छा चिकना हो चुका है, डोसे के लिए बिल्कुल रेडी हो चुका है। देखिए अब इसमें हम क्या डालने वाले हैं, ये Gun powder जो मैंने बनाया हुआ था ये मैं इसका यूज़ करने वाली हूँ आगे। देख लीजिए इसमें पत्ता गोभी है, टमाटर है, प्याज है बारीक कटे और इसमें गाजर अच्छी तरह से मैंने काट के बारीक बारीक इसे तैयार कर लिया है।
एक तवे पे तेल डाल के हम इसे तैयार करेंगे। पानी की सहायता से अच्छी तरह से पोंछेंगे और कम तापमान पे ही गर्म करना है हमें इसे, ताकि डोसा हमारा अच्छा बने, चिपके ना। देखिए किस तरह मैं डाल रही हूँ उसे। जितना बड़ा डोसा बनाना है उतना पेस्ट आप ले सकते हैं। देखिए किस तरह फैलाएंगे, धीरे धीरे करते हुए उसे फैलाना है और मध्य आंच में इसे हमें सेकना भी है। हल्के हाथों से ही फैलाना है, स्लो पे ही हमें इसे कुरकुरा होने के लिए सेकना है। धीरे धीरे फैलाते जाएंगे ताकि जो बबल्स ऊपर आए हैं उसे दबाते जाएं आप। दोस्तों ये डोसा खाने में बहुत टेस्टी लगता है, आप भी इसे बनाएं, ट्राई करें और बताइए आप। इसमें सारी वेजिटेबल हम यूज़ कर सकते हैं, सीजनेबल वेजिटेबल का यूज़ भी कर सकते हैं आप इसमें। देख लीजिए शेजवान सॉस मैंने जो बनाया हुआ था घर पे वो इसे मैं लगा रही हूँ। चम्मच की सहायता से अच्छी तरह से फैलाते हुए इसे लगा रहे हैं। इसका वीडियो भी आपको दे दूँगी और जो Gun powder मैंने बनाया हुआ था उसका यूज़ मैं इसमें करने वाली हूँ। आगे देखते जाइए आप किस तरह हम रेडी करेंगे हमारा डोसा। थोड़ा सा तेल डाल रहे हैं ताकि अच्छी तरह सिकाई हो जाए और ये कुरकुरा हो जाए। अब इसमें डालेंगे हम टमाटर सॉस, मार्केट का ही है टमाटर सॉस जो मैं डाल रही हूँ। इसे भी अच्छी तरह से फैलाना है हमें और गैस को स्लो ही रखना है ताकि हमारा डोसा सिकते जाए और मसाला पकते जाए ऊपर। ये Gun powder जो मैंने बनाया हुआ था, आपको मैंने इसका वीडियो भी दिया है दोस्तों, आप इसका यूज़ इस डोसे में कर सकते हैं और अच्छी तरह से इसे फैलाते जाएं आप। बहुत टेस्टी डोसा लगता है दोस्तों ये मसाले वाला चटपटा ना moong dal ka dosa. आप इसे ट्राई करिए। वेजिटेबल है, पत्ता गोभी मैंने बारीक कटी हुई थी, इसे भी डाल देंगे हम। इसे ज़्यादा नहीं सेकना है, थोड़ा सा बस सॉफ्ट हो जाए उसमें ही इसका स्वाद बढ़ता है। क्रंचनेस बहुत अच्छा लगता है इसका खाने में। गाजर डाल दी बारीक करी हुई, शिमला मिर्च डली है बारीक कटी हुई इसमें, और प्याज भी डाला है दोस्तों इसमें। थोड़ा सा तेल ऊपर से इसलिए डाल रहे हैं ताकि ये भी अच्छी तरह सिकते जाए और सॉफ्ट सॉफ्ट हो जाए। मसाला और डाल रहे हैं, तीखा पसंद है तो आप और मसाला डाल सकते हैं। इस तरह हम डोसा तैयार करेंगे। अच्छे से प्रेस करते हुए दबाना है ताकि मसाले में हमारी वेजिटेबल मिल जाए और अच्छे तरीके से सिक जाए। देखिए किस तरह सिक रहा है मधुरी आंच में हमारा डोसा। कुरकुरा चटपटा मसाले वाला डोसा तैयार होने वाला है दोस्तों, देखिए आप। अब इसे पलटे की सहायता से धीरे धीरे रोल करते जाएंगे, निकालते हुए रोल करना है इसे। देखिए कितना अच्छा डोसा तैयार है, कुरकुरा मसाले वाला चटपटा डोसा। आप भी बनाइए, खाइए, खिलाइए दोस्तों।